आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है यहाँ पे कि कौन से जो एनिमल्स हैं वो होते हैं यहाँ पे uricotelic ऑर्गेनिजम्स। ठीक है, तो uricotelic मतलब होता है ऐसे ऑर्गेनिज्म जो सिक्रीट करते हैं uric acid in their excreta या फिर एक्सक्रीटरी वेस्ट। ठीक है, तो अगर हम एनिमल्स के बारे में बात करें कौन से ऐसे एनिमल्स हैं, तो एनिमल्स जनरली होते हैं रेप्टाइल, बर्ड्स और जो लैंड में रहते हैं जैसे लैंड स्नेल्स। लैंड स्नेल्स के अलावा यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं इंसेक्ट। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो कौन से हैं हमारे पास ऑप्शंस जिनमें हमारा आ जाता है uricotelic. ठीक है, तो अगर हम देखें यहाँ पे रेप्टाइल्स, बर्ड्स, लैंड स्नेल और insect, reptiles, birds and land snails. उसके बाद यहाँ पे हैं aquatic amphibians, birds, land snails और insect, amphibians, reptiles, birds and insect. ठीक है, तो बर्ड्स सब में कॉमन है, मतलब बर्ड्स तो आएगा ही, ये हो गया हमारा कॉमन चीज़। उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हैं amphibians, aquatic amphibians, land snails. तो लैंड स्नेल्स भी लगभग सारी चीज़ों में हैं, तो लैंड स्नेल भी आ ही जाएगा। उसके बाद अगर हम इंसेक्ट की बात करें तो इंसेक्ट हमारे होते हैं। ठीक है, तो हमने लैंड स्नेल देखा था, लैंड स्नेल में होता है uricotelic, उसके बाद इंसेक्ट भी होते हैं uricotelic. इसके अलावा जो रेप्टाइल्स हैं वो भी होते हैं uricotelic, एम्फीबियंस नहीं होते uricotelic. एम्फीबियंस जो होते हैं हमारे वो प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि पानी में रहते हैं तो अमोनिया, ठीक है, एन एच थ्री। तो हमारा जो आंसर इसमें बनेगा वो बनेगा आंसर ए। अब आंसर ए और आंसर बी में क्या डिफरेंट है, क्योंकि इंसेक्ट भी इंक्लूड हो जाता है हमारा आंसर ए में और आंसर बी में इंसेक्ट इंक्लूडेड नहीं है, तो मोस्ट अप्रोप्रिएट जो इसमें आंसर बनेगा वो बनेगा आंसर ए। ठीक है, तो इस केस में हमारा आंसर बन जाएगा ए।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।